Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. So आज और एक फंड का डिटेल्ड रिव्यू हम लेके आए आप लोगों के लिए। फंड का नाम है ICICI Prudential Value Discovery Fund. हाँ, ये वही फंड है जो डिस्कवरी से वैल्यू डिस्कवरी बना था, जो स्मॉल एंड मिड कैप से आ, मतलब एक वैल्यू कैटेगरी फंड या फिर multi cap in a way multi cap kind of category fund बना था। बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स हुए थे बहुत सारे लोगों ने, और फिर मैंने एक बार I still remember on a lighter note, एक मेरे आईसीआईसीआई म्यूचुअल फंड में एक फ्रेंड है, उनके साथ भी डिस्कशंस किए थे, तो उन्होंने बोला था हमने कब बोला था हम small and mid cap kind of fund है ये, हमने तो ऐसा कभी बोला ही नहीं है, ये तो डिस्कवरी फंड है, मतलब we keep on discovering stocks in the market. और फिर जब एसेट्स अंडर मैनेजमेंट बहुत ज्यादा बढ़ गए तो उसको एक छोटा सा और एक वर्ड लगा दिया वैल्यू डिस्कवरी। फिर ये फंड धीरे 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 स्मॉल एंड मिड कैप से लार्ज कैप ओरिएंटेड फंड बन बन गया। But now I think in last six months the performance is quite good. तो वो पूरा प्रॉपर डिटेल्ड रिव्यू हम आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं।
Yes.
मैं और गौरव यहाँ पे डिटेल्ड डिस्कशंस करेंगे about ICICI Prudential Value Discovery Fund. एक बात मैं बता दूं, ये कोई भी सजेशन नहीं है टू बाय, सेल, होल्ड और something like that. We are just trying to analyse the funds performance on different parameters और उस हिसाब से हम डिस्कशंस करेंगे। बाकी Invesment करना है नहीं करना है ये आप आपके एडवाइजर को पूछ के ही आ, काम मतलब वो डिसीजन लेना चाहिए आपने। और बाकी अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए रिसर्च रिव्यूज के लिए तो M F Yadnya dot in ये जो हमारा पोर्टल है, जहां पे more than 200 plus mutual funds को ऑन अ मंथली बेसिस हम एनालाइज करते हैं, रिव्यू करते हैं और वहां पे रेटिंग भी करते हैं। 10 पैरामीटर पे रेटिंग होती है हमारी, और वो जिस तरीके से फीडबैक आता है हमारे जो सब्सक्राइबर्स है उनके, वो काफी अच्छा फीडबैक आता है and they are quite happy with the overall product which we have developed on the research platform. तो जरूर अगर अभी तक आपने उसे सब्सक्राइब नहीं किया है सो M F Yadnya dot in को विजिट करके उसे सब्सक्राइब भी कीजिए। सो मिस्टर गौरव, बताइए कैसे शुरू करना है, क्या करना है?
नहीं नहीं, बिल्कुल शुरू करते हैं। I think directly एक फंड, इसका बस यही बताना चाहता हूँ कि एक बहुत ही अमेजिंग परफॉर्मेंस वाला फंड था टिल 2015-16, फिर डिप हुआ परफॉर्मेंस, अब लास्ट सिक्स मंथ्स में फिर से उठ रहा है, तो अभी लोगों को काफी इंटरेस्ट आ रहा है और जो पहले के भी इन्वेस्टर्स हैं उनका भी इंटरेस्ट आ रहा है कि यार अभी कुछ हो रहा है क्या इसमें, <laughs> ठीक है, तो इसीलिए वो इंटरेस्ट काफी इंटरेस्टिंग चल रही है चीजें अभी उसमें। और इसीलिए मैं वो भी बताना चाह रहा हूँ कि कई बार लोग कहते हैं ना कि यार ये फंड जो है नहीं सर खराब है, निकल जाऊं क्या निकल जाऊं, तो एक वो भी एक, एक डिस्कशन करूंगा मैं चीजों का कि how sometimes the you can मतलब funds can come back and they can give exemplary performances again, right. तो वो चीजें भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की जब हम बात करते हैं। तो शुरू करता हूं मैं डायरेक्टली।
प्रेजेंटेशन शेयर करता हूँ सबके साथ। तो hopefully everyone can see my screen. तो जैसा कि हम हमेशा करते हैं कि बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करेंगे, काफ़ी सारे पैरामीटर्स पे एक हिस्टोरिकल परफॉर्मेंसेस भी देखेंगे। निफ्टी 500 TRI क्योंकि एक मल्टी कैप टाइप का ही फंड है अल्टीमेटली, जैसे परिमल ने बोला, तो वही उनका इंडेक्स है और वैल्यू कैटेगरी के साथ हम उसका कंपैरिजन करेंगे। सारा डेटा हमने M F Yadnya dot in जो परिमल ने ऑलरेडी बताया आपको, उससे ही हमने सारा डेटा वहां से ये उठाया है। तो ये वीडियो फ्लो रहेगा, Market cap कैसे चेंज हुआ है। तो what Parimal was telling कि it was a small and mid cap fund and now it is more of a large cap oriented. तो कैसे वो चेंज हुआ लास्ट टेन ईयर्स पे, you will see from that graph. Fund house start date, asset under management का trend, returns, fund manager, diversification, expense ratio, risk के बारे में और सब चीजों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये है परिमल बहुत important graph which I really like about, मतलब हमारा एम एफ Yadnya का एक सबसे पावरफुल ग्राफ्स में से है कि लास्ट टेन ईयर्स में कैसे ये फंड चेंज हो गया है। तो किसी ने अगर यहाँ इन्वेस्ट किया था एक ये सोच के कि एक small and mid cap oriented fund है, तो वो अब थोड़ा डिसअपॉइंट हो सकता है क्योंकि अब 37% से 74 2% एलोकेशन जो है वो लार्ज कैप में है और स्मॉल कैप में तो ऑलरेडी मतलब ऑलमोस्ट इनसिग्निफिकेंट एलोकेशन हो गया 31% से 3%।
Yes,
तो बिल्कुल चेंज हो गया है फंड। मतलब कि जो दिस अगर किसी ने आठ सात आठ पहले साल पहले ये फंड में इन्वेस्ट किया था कुछ एक थॉट प्रोसेस से, वो बिल्कुल अब एक थॉट प्रोसेस ही चेंज हो गया है। ठीक है, तो वो चीज एक बहुत इंपॉर्टेंट है। You should know that कि does it still fits in your risk profile. अगर आप एक एग्रेसिव रिस्क प्रोफाइल के कस्टमर थे और आपने यहाँ डाला था, ठीक है, तो अब अभी भी अगर आप रिस्क प्रोफाइल आपका एग्रेसिव है तो शायद ये फंड आपके लिए नहीं है। लेकिन अगर आपका रिस्क प्रोफाइल भी एक लार्ज कैप ओरिएंटेड हो गया है कि ठीक है भाई मेरा रिस्क प्रोफाइल से मैच हो रहा है, तो फिर then you can still be in this fund. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड shows की how things change has change in this fund significantly.
right
और इनमें काफी अच्छा खासा ये कैश एलोकेशन भी एक कंसिस्टेंटली रखा है बीच में, ठीक है। और अगर अभी भी देखेंगे तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नाइन टेन परसेंट का कैश एलोकेशन अभी भी फंड ने मेंटेन करके रखा हुआ है, तो which is very मतलब तो वो एक अच्छा खासा कैश एलोकेशन भी रखा है फंड ने।
right right.
परिमल, आईसीआईसीआई म्यूचुअल फंड एक बहुत I think बड़ा फंड हाउस है, राइट? तो थर्ड बिगेस्ट है अभी भी, और एक टाइम पे I think एक, एक साल डेढ़ साल पहले ही नंबर वन पे भी एक टच किया हुआ है इसने। और वैल्यू कैटेगरी है, पुराना फंड है, almost I think sixteen years old, और return since inception I think is phenomenal, मतलब 18.2%।
ये जो रिटर्न सिंस इंसेप्शन वाला जो पैरामीटर है, I think ये थोड़ा सा ट्रिकी है, because जैसे आपने बताया मार्केट कैपिटलाइजेशन का जब वो स्लाइड आप बता रहे थे तो वहां पे कैसे ये from small and mid cap या फिर actual pure multi cap side से ये लार्ज कैप ओरिएंटेड फंड बन चुका है, तो वहां पे Trailing Returns देखना वुड बी लिटिल ट्रिकी।
राइट, ट्रू
तो वहां वो आइडियलिस्टिक व्यू नहीं हो सकता है जब भी आप ये सारी चीजें करते हो।
ट्रू,
दो लार्ज कैप साइड में 72% का अगर होल्डिंग है इस पर्टिकुलर फंड का, तो निफ्टी 500 के हिसाब से वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से I think I I still say कि ठीक है, रेप्लिका हो सकता है वो निफ्टी 500 का, बट जिसके लिए ये पॉपुलर हुआ था discovery of small and mid caps, तो I think वो uh, अभी नहीं रहा।
बिल्कुल। True.
तो now it's all about value कि कहाँ वैल्यू नजर आती है, and that's why that could be one of the reasons why 18-19 में कैश लेवल्स काफी ज्यादा थे, तो इन अ वे थोड़ा सा वैल्यू पॉइंट ऑफ व्यू को जस्टिफाई करता हुआ भी नजर आ सकता है वो पर्टिकुलर कैश एलोकेशन।
True. True.
उसके पीछे दूसरे रीजंस भी हो सकते हैं, because I still know I think Value Discovery has a very good strong SIP book and plus SIP book तो है, वैसे पुराने इन्वेस्टर्स एसआईपी चल रहे हैं, बट एक फियर फैक्टर हमेशा रहा है इस फंड के साथ कि रिडेम्पशन प्रेशर का भी, कि शायद परफॉर्मेंस खराब है तो शायद रिडेम्पशन प्रेशर आ जाएगा।
True. Yes. Hmm,
तो I think we need to carry that, that's that is my inference, so it not necessarily हो सकता है Fund Manager अलग से कुछ सोच सके वहां पे, but that's what I feel.
right.
तो उस हिसाब से they have always carried some kind of allocation, cash allocation. And वैसे भी Mister Naren Sankaran, who is the CIO of ICICI Prudential Mutual Fund, he believes in asset allocation, but asset allocation within that particular category, मतलब इक्विटी है तो इक्विटी की sub categories small, mid, large and plus a little bit of cash allocation also.
तो वो चीज़ जो आपने बोल रहे हैं ना परिमल, ये इनके एसेट अंडर मैनेजमेंट में आपको थोड़ा सा दिख भी रहा है, जो आप रिडेम्पशन प्रेशर्स की बात कर रहे हैं और जो परफॉर्मेंस जो डिप हुआ बीच में, ठीक है, तो कंसिस्टेंटली एसेट अंडर मैनेजमेंट एक बहुत फास्ट ग्रो हुआ है।
Yes, yes,
अगर हम 2010 से लेके 2017-18 तक देखें, राइट, कंसिस्टेंटली इंडस्ट्री से काफी अच्छा ग्रो किया है और लास्ट अब दो साल से the growth has been significantly lower as compare to, तो मतलब ऑलमोस्ट इसने 17-18,000 करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट टच किया, अब जो है गिर के वो ऑलमोस्ट 16,000 करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट पे ये फंड आ गया है।
right. I still remember 2009 uh, में, 2009-10 में जब मैं when I was with Kotak Mahindra Bank Wealth Management Division, तो वहां पे uh, जब डिस्कशंस हुए थे, Mister Naren Sankaran came to our office. तो नॉर्मली ऐसे Fund Managers आते थे कि डिस्कशंस वगैरह करने हम लोगों के साथ एज एन एडवाइजर। तो तब उन्होंने वो एक स्टोरी बताई थी कि डिस्कवरी एक ऐसा फंड है जिसकी वजह से मुझे लगता है मेरा जॉब बचा है ऐसे ऐसे <laughs> म्यूचुअल फंड में। तो वो सीधे सीधे नजर आ रहा है हमें। तो I think those that was the glorious period जब वो एसेट्स अंडर मैनेजमेंट बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ रहे थे डिस्कवरी के and the performance.
बिल्कुल।
And I think this is one of the fund why this is the fund which is responsible for Mister Naren Sankaran to become the CIO of ICICI Prudential <laughs> Mutual Fund. That's what I feel. हो सकता है बहुत सारे लोग डिसएग्री करें। बाकी जैसे आपने बताया लास्ट दो तीन सालों में compare to the category average यहाँ पे एसेट्स अंडर मैनेजमेंट का जो ग्रोथ है वो काफी कम नजर आ रहा है।
Right.
So that is also one more reason कि जहां पे बहुत सारा क्रिटिसिज्म भी होता है। I still remember ICICI Prudential Value Discovery Fund का हमने एक रिव्यू किया था और वो review जो है ना वो काफी ज्यादा पॉपुलर हो गया था ओवर जो डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क है ना, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स के नेटवर्क का।
True. Right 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 right
तो मुझे फोन आया था ICICI म्यूचुअल फंड से कि भाई ऐसा क्या कर दिया हमने कि तुमने ऐसा निगेटिव। मैंने बोला और हमने क्या करना चाहिए इन अ वे। मैं बोला भाई परफॉर्मेंस हो जाएगा तो अपने आप एक अच्छा रिव्यू आ जाएगा हमसे, don't worry, <laughs> we don't have any tie-ups with any mutual fund वैसे।
हाँ true
So there is nothing like personal, जो हमें डेटा नजर आया उसके हिसाब से हमने वहां पे सारी चीजें इन्फर की है। Nothing personal about anything, anything, ना नरेन संकरन, ना मृणाल सिंह, ना ICICI Prudential mutual fund, so no doubt about that.
right but अभी भी it's it's a pretty decently big fund, मतलब 16,000 crore is a very very big fund, no doubt in it, ठीक है।
Yes, yes, no doubt,
और वैल्यू कैटेगरी जो कैटेगरी इन्होंने पिक की है उसमें अभी भी सबसे बड़ा, बाय फार सबसे बड़ा फंड है, राइट।
बड़ा फंड है।
तो और मतलब लास्ट अगर 6-8 महीने में देखें तो परिमल वो परफॉर्मेंस की वजह से देखो अब वो स्टार्ट भी हो गया, मतलब improvement you can see that also asset under management में।
Yes, true,
तो जैसा आप बोल रहे हैं कि परफॉर्मेंस इंप्रूव्स ऑटोमेटिकली, AUM जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है, राइट।
right, right, true.
तो वही जो हम बात कर रहे हैं कि Trailing Returns अगर हम देखें तो 1 year performance is pretty good as compare to category average, even the index, ठीक है। और फिर अगर हम 3 और 5 इयर्स के, जैसे हमने बोला कि एक बीच में स्लगिश पीरियड रहा इसका 3-4 साल, और वो यहाँ पर हमें 3 और 5 इयर्स के टाइम पे दिख रहा है। लेकिन अगर हम 10 इयर्स में देखें तो वो भी परफॉर्मेंस एक काफी अच्छा परफॉर्मेंस है 10 ईयर के थॉट प्रोसेस के।
बट वो मिसगाइडिंग हो सकता है because वहां पे स्मॉल एंड मिड कैप का एलोकेशन था, तो I think वो हमने with a pinch of salt ही लेना चाहिए। I think last 5 year, 3 year और 1 ईयर में ही मेजर जो अभी की करंट स्ट्रेटेजी है फंड की उसके हिसाब से वो परफॉर्मेंस एनालाइज करने जैसा है। But last 1 year no doubt this particular fund is beating the benchmark also and the category average also.
बिल्कुल Also true, ठीक है। और यही चीज कैलेंडर में जैसे परिमल अगर हम देखें तो 2014 से पहले, जब आप जैसे बोल रहे हो कि small and mid cap fund था, बल्कि 2015 से पहले एक्सेप्शनल परफॉर्मिंग फंड, राइट, और उसकी वजह से ही वो एसेट अंडर मैनेजमेंट हमने देखा कि मल्टीफोल्ड इंक्रीज हुआ है 2016-17 तक, right.
Yes,
उसके बाद एक 2016 एक ओके रहा, फिर 17 में गिरा बहुत ज्यादा, ठीक है।
yes,
और फिर 2018 और 19 जो है वो आ, मतलब ओके ओके टाइप्स रहा, कुछ खास नहीं। और 2020 hopefully should be a good year, मतलब जो अभी तक लग रहा है कि should be a good year for them.
right, yes. So दो हज़ार, अ, 2014 वाला जो ईयर था ना, ये जो ईयर था 74% के रिटर्न्स का, that was one of the main reasons why 2017, 18 and 19 में भी एसेट्स अंडर मैनेजमेंट ग्रो हो रहे थे इस फंड के। बिकॉज नॉर्मली लोग क्या देखते हैं भाई, वैल्यू कैटेगरी फंड है, मल्टी कैप साइड है, 5 साल के ऊपर अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो 5 साल के ट्रेलिंग ईयर रिटर्न्स काफी जबरदस्त नजर आ रहे थे because of the 1 years performance. तो ये इसीलिए हमेशा देखना है कि calendar year returns are the most important trailing returns for you.
True true
Trailing year में 1 ईयर, 3 ईयर, 5 ईयर, 7 में एक साल अच्छा चला जाता है तो फिर वो पूरा का पूरा परफॉर्मेंस अच्छा कर सकता है, but calendar year returns will tell you about the consistency of the fund. तो इसीलिए ये कैलेंडर ईयर्स Returns देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मुझे लगता है।
राइट राइट, तो ये चार पांच साल ये स्लगिश पीरियड रहा और इसमें 2017 was a bad year according to me, मतलब इतना ज्यादा नीचे डाउनफॉल रहा, तो which is a bad year benchmark and category.
Compare, compare to the benchmark and category average. Yes,
Yes, ठीक है, तो आ, तो वो चीज है, आप होपफुली थोड़ा रिकवर होना चाहिए 2020 में, अभी तक इंप्रूवमेंट है फॉर श्योर। Rolling Returns भी वैसा ही वो चीज है कि three years is minus seven category average के आसपास ही है, even 5 year is less than category average, but again 7 years में performance is little better than category average, uh, from the rolling returns perspective. But again this, like Parimal you said कि ये small and mid cap के चक्कर में बहुत सही डेटा नहीं है क्योंकि बिल्कुल डिफरेंट फंड है अब, राइट, तो एक बहुत ज्यादा सही डेटा नहीं है क्योंकि बिल्कुल डिफरेंट मैंडेट पे चल रहा है अभी, ठीक है, but overall it just shows कि 7 ईयर प्लस का ही एक आपको होराइजन रखना चाहिए फंड के साथ अगर एक डिसेंट Returns आपको यहाँ पर चाहिए तो।
right, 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 right. So normally अगर आप Rolling Returns को देख रहे हो, Rolling Returns का ये जो एनालिसिस हम प्रेजेंट करते हैं, तो एक चीज हमेशा देखा कीजिएगा कि भाई फंड का जो ऑब्जेक्टिव है या फिर Fund Management का स्टाइल अगर चेंज हुआ है इस पर्टिकुलर दौरान, तो I think then ये Returns पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा आपको uh, मतलब पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ ही ये डेटा लेना चाहिए।
True.
But we can't do anything because उन्होंने वो डिक्लेयर किया है, they have, they have all these numbers और उसके हिसाब से we have analysed these things.
True.
तो यहाँ क्वांटिटेटिव एनालिसिस से ज्यादा qualitative analysis will be more important, and in that thing आपका जब ये फंड का मैंडेट चेंज हुआ है, स्टाइल ऑफ Invesment चेंज हुआ है, तो वहां से आपको नेक्स्ट फेज में कंसिस्टेंसी देखनी चाहिए uh, उसके कंपिटिटर्स के साथ। तो ये हमेशा याद रखना चाहिए। तो हमारा जो पोर्टल है वहां पे भी ये सारी चीजें हमने अवेलेबल करवा के दी हुई है आप लोगों को, तो वहां आप खुद भी बहुत सारी चीजें इन्फर कर सकते हो। The best part about our portal, तो वहां जो इन्फरेंसेस लिखे जाते हैं वो या तो गौरव लिखता है या तो फिर मैं लिखता हूँ या फिर हमारी जो क्वालिफाइड टीम है वो लिखती है वहां पे इन्फरेंसेस। तो don't think कि वह ऑटोमेटेड कोई चीज आ रही है वहां पे। सो हर एक वर्ड बहुत सोच समझ के लिखने की कोशिश हम वहां पे करते हैं। So it will be very helpful that portal mfyadnya dot in for you people.
True. Uh, Fund Manager uh, Mrinal Singh is the main fund manager who is managing this fund since 2011. ठीक है, उससे पहले नरेंद्र शंकरन जी जो CIO हैं, जो Parimal he was taking, he was taking care of that for some time. ठीक है, तो he is the main person who is I think equity CIO भी हैं परिमल इनके, right, ICICI mutual fund.
Yes, yes sir, Naren Shankar in is the I think अभी मतलब को CIO, Mrinal is co CIO I think
हाँ, नरेंद्र शंकरन जी तो टोटल को CIO, हाँ, तो he is the co CIO of ICICI mutual fund also and is managing this fund from quite some time.
equity.
ठीक है, तो he has seen very good time also into like 2014 में हमने परफॉर्मेंस देखा and he has seen a bad performance also. तो अब एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया, अब देखते हैं उस एक्सपीरियंस को यूज कैसे करेंगे अगर ये रहे तो फ्यूचर में भी।
Right,
Sector Allocation एक काफी अच्छा Sector Allocation है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है परिमल। ये चीज मेरे को स्लाइड इनकी बहुत इंटरेस्टिंग लगती है क्योंकि ये एक ऐसा फंड है जो फाइनेंशियल सेक्टर में सिर्फ सेवन परसेंट है, तो मतलब बिल्कुल एक, एक अलग ही फंड है कि मतलब जिसको फाइनेंशियल सेक्टर पसंद नहीं है ना, तो मेरे ख्याल से उसको तो आंख बंद करके फंड खरीद लेना चाहिए।
सेवन परसेंट
ये यहाँ का
नहीं, I think value point of view से they are doing very good, because value point of view से अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली फाइनेंशियल सर्विसेज या फिर बैंकिंग सेक्टर जो है वो आ, सबको लग रहा है कि थोड़ा एक्स्ट्रा वैल्यूएशन, प्रीमियम वैल्यूएशन पे ही ट्रेड हो रहा है।
yes
तो जो इनका कोर ऑब्जेक्टिव है ऑफ दिस फंड या फिर मैनेजमेंट स्टाइल है, फंड मैनेजमेंट स्टाइल, वो है वैल्यू इन्वेस्टिंग।
राइट ट्रू
तो वैल्यू इन्वेस्टिंग पे डेफिनेटली फाइनेंसिंग या फिर फाइनेंशियल सर्विसेज या फिर बैंकिंग खरा होता उतरता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो उस हिसाब से I think they have taken technology, which was I think this particular bet also worked very well, because last because I I must say that कि uh, हमारा जो मॉडल पोर्टफोलियो है उसमें we have just taken out IT allocation, but वहां पे भी जो एक आउट परफॉर्मेंस क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा था, आई थिंक वैल्यू पोर्टफोलियो में ही था।
true हाँ
अपना भी IT का जो एलोकेशन था वो वैल्यू पोर्टफोलियो में था, जो हमने अच्छा खासा कर्टेल डाउन किया है।
राइट राइट
तो वहां definitely a lot of value was there in technology, so bang on गया है।
true
एनर्जी सेक्टर पे भी I think Reliance is one thing which they, they must be holding.
right true हाँ
I don't know, we will see that in stock diversification. Healthcare वो भी एक सेक्टर है जो बहुत जबरदस्त तरीके से चला है because of this corona issue, Covid issue, out performance होता हुआ नजर आ रहा है। ऑटोमोबाइल्स में अगर हम देखेंगे मार्च से लेके अब तक the rally is more than hundred percent I think, जो बड़े-बड़े स्टॉक्स है, तो वहां पे भी I think out performance create होता हुआ नजर आ रहा है।
राइट
फाइनेंशियल्स जो थोड़ा स्लगिश रहा है, जहां एलोकेशन कम है, वहां पे भी एक आउट परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गया because you are not allocating anything to that.
True
Communications I think Bharti वगैरह ये स्टॉक्स भी काफी अच्छे चले हैं, एफएमसीजी फाइव परसेंट। तो आई थिंक बहुत ही बढ़िया Sector डाइवर्सिफिकेशन, Sector Allocation मुझे यहाँ पे नजर आता है।
बिल्कुल
सो उस हिसाब से we are quite happy with this
right. और परिमल ये एक और इंटरेस्टिंग चीज है जो मैं आपको यहाँ पर पॉइंट आउट करना चाहता हूँ कि लास्ट एक महीने में they have increase the financial sector allocation significant.
financial allocation.
Clearly ये चीज है कि यहाँ पर भी अब वैल्यू एक लोगों को दिखने लग सेक्टर में, एक यहाँ पर वैल्यू जो है वो क्लियरली दिखने लग गई है क्योंकि काफी ज्यादा बीटन डाउन हो गए हैं, अच्छे स्टॉक्स भी काफी बीटन डाउन हैं इन फाइनेंशियल सेक्टर, और that's why they have increased almost like significantly increase यहाँ पर किया है एलोकेशन।
वैल्यू नजर आ रही है, right,
और I am sure it is not a growth, it is actual में increase in the allocation which they have done, क्योंकि ग्रोथ तो ज्यादा हो नहीं रहा है सेक्टर में, राइट।
allocation, yes yes yes, true true true,
तो ये है हमारा, जिसमें आपको पता चलेगा कि टॉप ट्वेंटी स्टॉक्स, जिसमें सबसे ज्यादा सन फार्मा में इनका एलोकेशन है nine point one percent. If I don't know आप, आपको दिख रहा है, but I am just telling you. Second है ओके
yes yes, I am I am able to see that. आप आपका थोड़ा विंडो ऊपर ले सकते हो गौरव, तो शायद आई थिंक रिकॉर्डिंग में आ जाएगा ऊपर, possible.
okay So Mahindra
And Sun Pharma I think nine point one, ये एक जो चीज है ना मुझे समझ में नहीं आती कभी कभी, मतलब इस पे बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स भी हुए। अभी ठीक है, थोड़ा सा pharma industry is looking good, but compare to that हमने क्वांटिटेटिव एनालिसिस किया था तो वहां पे भी कुछ ऐसे एनकरेजिंग नंबर्स सन फार्मा के साथ हमें नजर नहीं आए थे।
हाँ। Right.
I think there are a lot of issues, but still uh, this particular fund has uh, gone with uh, this allocation and uh, they are increasing also.
Right. True.
मतलब ये हो सकता है शायद एलोकेशन मतलब Returns की वजह से इंक्रीज हो गया होगा।
True, true.
सो, उस हिसाब से ये एक मुझे हमेशा सरप्राइज लगता है कि ये क्यों इतना इनको uh, इस पे भरोसा है इस पर्टिकुलर कंपनी पे। I still remember Mrinal के साथ एक बार बात हुई थी तो उस, उन्होंने कहा था कि भाई मुझे ऐसा लगता है कि इंडियन बिजनेस पे भी हम कंसंट्रेट करेंगे तो ये वैल्यूएशन जस्टिफाई कर देगा Sun Pharma. We will not talk about any abroad business.
Hmm.
तो वो मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा था कि वैल्यू थॉट प्रोसेस इतनी ऐसी कैसी हो सकती है कि मतलब आप ग्रोथ को या फिर फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज को देखोगे ही नहीं क्या।
Hmm.
और I think उस पे we agree to disagree, <laughs> so that is that is I still remember.
Right. हाँ।
बाकी एलोकेशंस में I think जैसे आपने हाईलाइट किया था, पीआई इंडस्ट्रीज एक ऐसा स्टॉक है जिसने इनको काफी ज्यादा कंसिस्टेंटली they held it, तो वो फोर पॉइंट का एलोकेशन है।
Right.
बाकी IT वगैरह ये सब कर गुड डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, जैसे कि हमने देखा है सेक्टर डाइवर्सिफिकेशन है, तो यहाँ पे स्टॉक डाइवर्सिफिकेशन भी नजर आ रहा है।
Right.
सो टॉप 20 स्टॉक्स में 76% वेटेज इस फंड फंड ने रखा हुआ है और Total 38 stocks है।
Right.
तो इन अ वे वैल्यू में सूडो फोकस्ड काइंड ऑफ हम Angle बोल सकते हैं कि ऐसे 60-70 स्टॉक्स जो पहले कभी होते थे इनके 2013, 14, 15 में, जो अभी काफी कर्टेल डाउन किया गया है।
True. Right.
So 38 stocks are there.
Right.
So good diversification in stock point of view also.
Right. और वो शायद small and mid cap की वजह से भी, क्योंकि एलोकेशन कम कर रहे हैं परिमल, उसकी वजह से भी होगा, क्योंकि अब लार्ज कैप Oriented ज्यादा है, तो obviously focus you can go for focus.
हाँ वो भी है, true. Yes yes yes,
Small and mid cap में you can not have 30 stocks,
agreed agreed agreed,
तो because specially with the kind of AUM they have, तो वो भी है।
right.
Portfolio turnover ratio consistently काफी कम रहा है इनका, लास्ट अगर 5-6 साल में देखें तो, uh, मतलब कैटेगरी एवरेज के आसपास के हिसाब से अगर हम देखें तो काफी consistently they have kept it low only, ठीक है, इक्विटी का, uh,
I think value portfolios में ये करना भी मुझे इंपॉर्टेंट नजर आता है, because reason behind, because value unlocking जो होती है, कोई स्टॉक का अगर री रेटिंग होता है, normally value investing is all about re rating of P ratios also. तो वो ऐसा कोई ऐसा 3-6 महीने में हो सकता है उसको साइकिल को कंप्लीट होने में काफी नंबर ऑफ इयर्स भी लग सकते हैं।
ट्रू, ट्रू, टाइम लगे,
तो वहां पे कन्विक्शन रखना is very important. I think that's what Mister Mrinal Singh is trying to do. So उस हिसाब से ये सारी चीजें, तो ये कैसा है कि क्रिटिसाइज भी होती है चीजें, जब आप अंडर परफॉर्म कर रहे हो और आपको चेंजेस भी नहीं कर रहे हो, you will have to go through that criticism also.
true, right,
But now when the time, good time comes, तो I think it gets rewarded also.
बिल्कुल, Yes absolutely.
Yes
और Expense Ratio परिमल आप हमेशा बोलते हो कि ज्यादा बड़ा एसेट अंडर मैनेजमेंट है तो रेगुलर का तो कम है, बट डायरेक्ट का they are little higher side पे है डायरेक्ट, uh, उसमें।
yes, I think ये मुझे ना कभी कभी समझ में नहीं आता कि ये So what does this mean कि आप क्या कंप्लीटली डिमोटिवेट करना चाहते हो डायरेक्ट इन्वेस्टर्स को coming into this particular fund, और रेगुलर में आप 1.8% रख रहे हो, 1.3% in direct. So I don't know कि व्हाट इज द लॉजिक। शायद हो सकता है इसके पीछे uh, कुछ rather than investing strategies business strategies भी हो सकती है कि भाई डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को थोड़ा सा हार्म ना किया जाए। I think they should be happy because they have shown the faith of अगर 16,000 करोड़ रुपीस का एसेट्स अंडर मैनेजमेंट है एंड that to performance थोड़ा अभी अच्छा हो रहा है, उसके पहले खराब था, तो I think that is that could be one of the reasons I think why the expense ratio in direct is more, कि भाई फिर वो जस्टिफाई हो जाता कर, कर सकता है वो जो डिस्ट्रीब्यूटर है कि भाई कुछ नहीं है ऐसा कुछ।
hmm राइट, ये वाला पैसा थोड़ा यहाँ ट्रांसफर करने का। हाँ,
So so these are business tactics I think. वो कभी uh, मतलब ज्यादा हमने यहाँ डिस्कशन नहीं करनी चाहिए from the fund fund management point.
और मुझे ऐसा लगता है Parimal, ये जो परफॉर्मेंस 4-5 साल में रहा है तो डायरेक्ट में पैसा ज्यादा आ भी नहीं रहा होगा, तो आपकी जो बात कह रहे हैं ना, तो वो भी एक बहुत सही है।
Yes, that could be one of the reasons.
हाँ, कि वो ये बोल रहे हैं कि ये एक बिजनेस स्ट्रेटेजी के हिसाब से ही इन्होंने यूज किया होगा उसको।
Yes yes yes
and this is तो uh, काफी एक रिस्क इन्होंने काफी रिड्यूस किया है अपना ओवरऑल लास्ट 2-3 इयर्स में सिग्निफिकेंटली।
yes तो
पहले एक आसपास था कैटेगरी एवरेज के 2017 तक, सिग्निफिकेंट डिक्रीज किया फ्रॉम बोथ, अगर हम स्टैंडर्ड डिविएशन में भी देखें और बीटा में भी देखें, और बट अल्फा भी उस हिसाब से डिक्रीज हुआ, बट लास्ट अभी जैसा it has jumped in last 6
यस yes yes तो I think जो एक एक्सपेक्टेशन थी वो नजर आ रही है। तो जो ओवरऑल कैटेगरी एवरेज का अल्फा था वो मतलब माइनस फाइव परसेंट के हिसाब से, और ये जीरो परसेंट पे मतलब it means at least category जो बेंचमार्क है उसको मैच uh, करता हुआ नजर आ रहा है ये पर्टिकुलर फंड, और कैटेगरी एवरेज को भी बीट कर रहा है।
true right
सो इट्स ऑल अबाउट कि भाई पीयर में कौन अच्छा परफॉर्म करने uh, कर, करता हुआ नजर आ रहा है। So low beta, uh, high alpha compared to the category average, and standard deviation uh, quite low compared to category average and uh, uh, benchmark. So that is good. And P ratio, I think uh, almost almost uh, category average uh, या फिर इसके पास है, बेंचमार्क के पास।
बराबर आ गया, इंडेक्स के पास आ गया। हाँ,
uh, अभी ये ज्यादा नजर इसलिए आ रहा है हमें, रीजन बिहाइंड बिकॉज अर्निंग्स नीचे गिर चुकी है, सारे स्टॉक्स के पी रेशियोज ऊपर आ चुके हैं, एंड दैट्स वाई एक सडन स्पाइक हमने यहाँ पे होता हुआ uh, देख रहे हैं हम, एंड मार्केट्स भी वापस ऊपर आ गए।
true, right,
तो इसीलिए because of the low denominator P ratios are looking a little expensive. So for some time one can ignore, or for some time we can have a comparative analysis rather than only looking at P ratio कि भाई हाँ ठीक है कैटेगरी एवरेज बेंचमार्क देखो and then decide on the P ratio analysis.
true, absolutely, you are correct, absolutely. P ratio अभी देखना थोड़ा सा एक रिस्की है, स्पेशली आफ्टर जून क्वार्टर रिजल्ट्स के बाद तो थोड़ा रिस्की हो ही गया।
Yes.
So that is all. I hope that you guys got a very good glimpse of, uh, this fund and you also understood कि कैसे एक फंड जो है, uh, उन्होंने अपना मैंडेट चेंज किया, उसके बाद एक खराब परफॉर्मेंस किया और अब 6-8 महीने में performance has started improving. Hopefully it is, it goes आगे। अभी it is too early to say anything कि ऐसा ही चलने वाला है आगे, राइट। बट ये सारी चीजें जो हैं, यही इन्वेस्टिंग, इक्विटी इन्वेस्टिंग की खास बात है कि आपको ये सारे चीजें थोड़े थॉट प्रोसेस देने चाहिए। You have to keep on thinking कि मेरा फंड क्या कर रहा है, ये मेरी रिस्क प्रोफाइल के साथ अभी फिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे investors I have seen they invested with very different thought process in 2013-14 and then फिर बहुत ज्यादा निराश हो गए थे 2018-19 में, और या तो एग्जिट हो गए या एसआईपी स्टॉप किया या जो भी है मतलब।
Right, right,
और तो वो सारी चीजें हमें समझनी है कि क्या थॉट प्रोसेस है फंड का और वैल्यू का। हमने जैसे सेक्टर में बहुत ही क्लियरली परिमल ने भी बोला बार बार कि एक बहुत डिफरेंट वैल्यू टाइप का थॉट प्रोसेस है, क्योंकि फाइनेंशियल में इतना कम एलोकेशन एक बहुत कम फंड्स में से है। अगर एक डाइवर्सिफाइड फंड्स में देखें परिमल, तो शायद बहुत ही एक हैंडफुल ऑफ फंड्स हैं इस टाइप के जो फाइनेंशियल सेक्टर में इतना कम एलोकेशन, मतलब बाकी वैल्यू में भी देखोगे तो आई हैव सीन, बट ऐसा कहीं, कहीं नहीं है कि इतना कम allocation, just 7% allocation in a financial sector is require guts with 16,000 crore asset under management.
right,
मतलब वो बंदे का वो चाहिए कि यार मेरे का
right, right. हर कोई मल्टी कैप साइड में हर कोई सेफ खेलना चाहता है, हर कोई एचडीएफसी बैंक रखना चाहता है, हर कोई बजाज फाइनेंस रखना चाहता है, बट उससे ये कंपनी थोड़ा सा दूर होती हुई नजर आ रही है।
यस, तो वो बहुत डिफरेंट थॉट प्रोसेस है, वो डिफरेंट टाइप की
So that is a good sign एक्चुअली. मतलब they are following the mandate of value investing. I am not saying कि वैल्यू इन स्टॉक्स पे नहीं है, बट एक थॉट प्रोसेस के हिसाब से <laughs> आई थिंक यहाँ पे वो फिट नहीं हो रहा है,
Exactly, हाँ, वो एग्जैक्टली, तो वो चीजें हमें समझनी है कि वो आपका मैंडेट, आपकी रिस्क प्रोफाइलिंग और आपके थॉट प्रोसेस के साथ वो मैच हो रहा है, तो you should be okay with this kind of bad performances also, right?
हो रहा है या नहीं हो रहा,
क्योंकि वो होना ही है, वो एक वैल्यू कैटेगरी ही ऐसे जो अगर वैल्यू पे जाएगा तो वो हो सकता है कि 2-3 साल तक बहुत खराब परफॉर्म करे बेंचमार्क किया फिर कैटेगरी एवरेज से। तो वो चीज we should be ready with that because that is the kind of category this is, ठीक है।
राइट।
सो होपफुली आप you understood how this, uh, about this fund in detail. आपको और भी इस टाइप के funds we have done analysis और बाकी कंपैरिजन करना है वैल्यू डिस्कवरी का with other value funds also. So वहाँ पे almost I think 12-13 funds we have analyzed and compared as well on MF Yadnya. You can go and check that as well. So hopefully, uh, आपको अच्छा लगा होगा सबको। Have a great time ahead दोस्तों। लाइक करना, कमेंट करना और कौन से फंड्स चाहिए आपको रिव्यू तो वो जरूर बोले ना, वो जरूर लिखें, हाँ, और जरूर लाइक कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए if you have not subscribed yet.
कमेंट सेक्शन में लिखेगा।
Have a great time ahead दोस्तों। जय हिंद।